गुलाम वंश का एक बहुत ही शक्तिशाली शासक Giyasuddin balban, जिसकी क्रूरता के संबंध में इतिहासकार स्मिथ ने कहा है कि बलबन अपने विद्रोहियों के सिर से लेकर और पैर तक की चमड़ी उतरवा दिया करता था। आप एक बार सोचिए कि जिंदा व्यक्ति के सिर से लेकर पैर तक की अगर पूरी खाल उतार दी जाए तो किस प्रकार की पीड़ा उसको होती होगी। इसके अलावा अपने विद्रोहियों को हाथियों के पैरों तले कुचलवा दिया जाता था, उनकी लाशों को, उनके शवों को घरों के आगे टंगवा दिया जाता था, ताकि एक इस प्रकार का आतंक का माहौल पैदा हो जाए कि कोई भी व्यक्ति बलबन के विरुद्ध विद्रोह ना कर सके। एक अन्य व्यक्ति बर्नी ने भी बताया है कि जिस प्रकार की सजा बलबन के समय दी जाती थी, इस प्रकार की सजा उस समय लोगों के द्वारा सुनी ही नहीं गई थी कि ऐसी भी सजाएं होती हैं। तो इस वीडियो में हम गुलाम वंश के शासक Giyasuddin balban के शासनकाल के संबंध में बात करेंगे। हम बात करेंगे बलबन की लोह एवं रक्त की नीति के तहत किस प्रकार से विद्रोहियों को क्रूर सजाएं दी जाती थी। इसके अलावा चर्चा करेंगे कि बलबन ने उस समय दरबार में क्या-क्या नियम लागू किए थे और कैसे जब बलबन आता था तो एक दहशत का माहौल होता था। उसके बॉडीगार्ड नंगी तलवारें लेकर चलते थे। इस प्रकार के बॉडीगार्ड जैसे आपने बॉलीवुड की पिक्चरें देखी होंगी ना, जिसमें जल्लाद फांसी पर लटकाता है, तो ऐसे जल्लाद की तरह बॉडीगार्ड हुआ करते थे, जिनको देखकर एक दहशत का माहौल पैदा हो जाता था। हम चर्चा करेंगे कैसे एक बलबन एक नौकर से और शासक बन गया, उसके नौकर से शासक बनने तक का सफर। इसके अतिरिक्त बलबन की मृत्यु के कुछ समय बाद ही गुलाम वंश का पतन कैसे हो गया, तो इस संपूर्ण विषय पर हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो का जो सबसे मुख्य सोर्स है वो एक सरकारी किताब है जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा चलाई जाती थी कक्षा ग्यारह में। आज तो नहीं चलती है, पहले चलाई जाती थी। उस किताब का नाम है Bharat ka itihas एवं संस्कृति। तो ये इस वीडियो का मुख्य सोर्स है। इसके अतिरिक्त मैंने नेट पर भी काफी अलग-अलग सोर्सेज से इसका अध्ययन किया और ये जो कुछ इतिहासकारों के मैंने कथन आपके समक्ष रखे हैं ये नेट से ही मैंने लिए थे। हालांकि ज्यादा सोर्सेज उस सरकारी किताब से ही मैंने लिए हुए हैं। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं इस विषय को। Giyasuddin balban गुलाम वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक था। अंतिम शासक नहीं बोल रहा हूं मैं, अंतिम शक्तिशाली शासक, क्योंकि गुलाम वंश का अंतिम शासक तो क्यूमर्स था, लेकिन शक्तिशाली शासकों में देखें तो बलबन तक ही मामला सीमित हो जाता है। बलबन का शासनकाल रहा सन बारह सौ छियासठ से और बारह सौ सतासी ईस्वी तक का। और सन बारह सौ सतासी ईस्वी में लगभग अस्सी वर्ष की आयु में बलबन की मृत्यु हो गई। बलबन का जन्म हुआ था सन बारह सौ सोलह ईस्वी में तुर्किस्तान में। तुर्किस्तान जो वर्तमान में कजाकिस्तान का एक शहर है, वहां पर इल्बारी तुर्क परिवार में बलबन का जन्म हुआ था। लेकिन बलबन मंगोलों के हाथ पड़ गया। बलबन का पहले मूल नाम था बहाउद्दीन, तो ये बलबन या बहाउद्दीन मंगोलों के हाथ पड़ गया।
अब जब युद्ध में किसी व्यक्ति को जीत लिया जाता है या बंदी बना लिया जाता है तो वो दास और दासी के रूप में ही काम में आते हैं। तो मंगोलों ने बलबन को अपना दास बना लिया और बाद में फिर मंगोलों ने बलबन को ले जाकर बेच दिया एक व्यक्ति को। वो व्यक्ति था ख्वाजा जमालुद्दीन, जो बसरा या बसराह शहर का था। अगर आप इराक में जाएंगे कभी घूमने के लिए, अगर आप एडवेंचर करना चाहते हैं तो जाइए इराक में। इराक का एक शहर है बसरा या बसरा, वहां का एक व्यक्ति था ख्वाजा जमालुद्दीन। तो मंगोलों ने बलबन को ले जाकर उस व्यक्ति को बेच दिया। ख्वाजा जमालुद्दीन सन 1232-33 ईस्वी के आसपास में बलबन को लेकर दिल्ली आया और दिल्ली में जहां दास दासियों को बेचा जाता था, पशुओं को बेचा जाता था, उस बाजार में बलबन को भी बेचा गया। और उस समय का भारत का जो सुल्तान था, गुलाम वंश का जो शासक था, वो था इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश ने बलबन को खरीद लिया। बलबन की योग्यता से वो प्रभावित हुआ और बलबन को अपना एक तो खासदार बनाया, खासदार मतलब खास लोगों में। और इसके अतिरिक्त इल्तुतमिश के समय जो महत्वपूर्ण 40 लोगों का ग्रुप था, जिसको चहलगान या चालीसा या तुर्काने चहलगानी कहा जाता था, उस 40 लोगों के ग्रुप में बलबन को भी सम्मिलित कर लिया गया। तो बलबन का धीरे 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 प्रभाव बढ़ता चला गया। तो अब हम शुरुआत करते हैं बलबन के शासनकाल से और फिर वापस फ्लैशबैक में जाएंगे चीजों को कनेक्ट करने के लिए। तो जैसा मैंने आपको बताया, सन 1266 ईस्वी में बलबन शासक बन गया। अब बलबन जब शासक बना तो इसके सामने बहुत सारी चुनौतियां थी। एक तो चुनौती यह थी कि वो 40 लोगों का ग्रुप जिसको चालीसा कहा जाता था या चहलगान या तुर्काने चहलगानी कहा जाता था, अब मैं बार बार केवल चालीसा ही बोलूंगा, इतना ज्यादा डिटेल से नहीं बताऊंगा। तो वो 40 लोगों का ग्रुप जिसको चालीसा कहा जाता था, जिसका सदस्य स्वयं बलबन भी था, इस चालीसा का प्रभाव इतना ज्यादा था कि वास्तव में सारी शक्तियां, सुल्तान की सारी शक्तियां इन 40 लोगों के ग्रुप में ही निहित हुआ करती थी। सुल्तान तो केवल मुखौटा हुआ करता था, केवल ठप्पा हुआ करता था। तो बलबन के सामने चुनौती यह थी कि इन चालीसा का प्रभाव कैसे समाप्त किया जाए। दूसरा, इस चालीसा की वजह से सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा जो मिट्टी में मिल चुकी थी, वापस से सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा को कैसे चरम सीमा तक पहुंचाया जाए। इसके अलावा बलबन खुद भी दास ही था, तो बाकी लोग उसको शासक के रूप में क्यों स्वीकार करेंगे? तो अपनी स्वीकार्यता बढ़ाने के लिए अब कुछ नियम भी देने जरूरी थे। तो किस वंश से बलबन ने अपने आप को जोड़ा, इसके अलावा कुछ सिद्धांत भी दिए, राजत्व का सिद्धांत, ताकि उसकी स्वीकार्यता हो। तो इस संपूर्ण विषय पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो 40 लोगों का ग्रुप था, इसका क्या प्रभाव था और इसने कैसे सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा को मिट्टी में मिला दिया।
तो देखिए, इल्तुतमिश के द्वारा, इल्तुतमिश जो गुलाम वंश का तीसरा शासक था, सन 1211 ईस्वी से और 1236 ईस्वी तक उसका शासनकाल रहा। अब थोड़ी सी मैं एक बार और चर्चा कर लेता हूं। आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, साहब आप गुलाम कह रहे हो या शासक कह रहे हो? अगर कोई व्यक्ति गुलाम है तो फिर शासक कैसे, और अगर कोई व्यक्ति शासक है तो फिर गुलाम कैसे? तो ये गुलाम वंश आखिर है क्या? तो, तो एक बार थोड़ा सा आप इस बात को समझ लेना, चीजें कनेक्ट हो जाएंगी, कोई चीज रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। थोड़ा सा और पीछे की ओर चलना पड़ेगा, जब मोहम्मद गोरी ने भारत पर आक्रमण किया था। हम ये तो जानते हैं कि मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य दो युद्ध हुए थे, दो महत्वपूर्ण युद्ध हुए थे। युद्ध तो खूब सारे हुए थे लेकिन महत्वपूर्ण। एक तो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी का तराइन का प्रथम युद्ध, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को बुरे तरीके से पराजित किया था और वो अपनी जान बचाकर भाग गया। दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे का तराइन का दूसरा युद्ध, जिसमें मोहम्मद गोरी जीत गया था और भारत में उसकी सत्ता स्थापित हो गई थी। अब वो तो चला गया था, लेकिन उसका जो गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसने यहां का जो राजकाज था भारत का वो कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप दिया, मतलब अपने गुलाम को सौंप दिया। बाद में जब 1206 ईस्वी में मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो गई, जब उसकी हत्या कर दी गई थी, तो जहां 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 उसके गुलाम थे, इन गुलामों ने अपने आप को शासक घोषित कर दिया था। और भारत में जो गुलाम वंश का जो शासक था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था। अब कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी का गुलाम था, लेकिन उसकी मृत्यु के बाद वो खुद शासक बन गया यहां का, और बाद में उसने दासता मुक्ति का प्रमाण पत्र भी ले लिया था कि अब मैं दासत्व से मुक्त होता हूं। तो था वो दास, बाद में शासक बना, इसीलिए इस वंश के लोगों को गुलाम वंश कहा गया। क्योंकि आगे भी ऐसा ही हुआ था ना कि जब कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई तो हालांकि कुछ समय के लिए उसका बेटा था आराम शाह, वो शासक बना था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक के ही गुलाम इल्तुतमिश ने आराम शाह को गद्दी से हटाकर बड़े आराम से गद्दी से हटाया और वो खुद फिर अगला शासक बन गया। और फिर आगे और क्या हुआ, अभी मैं धीरे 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 सारा आपको स्पष्ट कर दूंगा। तो वापस हम विषय पर आ जाते हैं कि इल्तुतमिश जिसका शासनकाल रहा सन 1211 से और 1236 ईस्वी तक का, गुलाम वंश का तीसरा शासक था। पहला मैंने आपको बताया कुतुबुद्दीन ऐबक और दूसरा उसका बेटा था आराम शाह। इल्तुतमिश ने क्या किया कि लोग उसका विरोध ना करें, अमीर या सरदार उसके जो हैं वो विरोध ना करें, तो उसने 40 लोगों का एक ग्रुप बनाया जिसको चालीसा या तुर्काने चहलगानी या चहलगान कहा जाता था। इन्हीं 40 लोगों का जो इल्तुतमिश के समय, उस समय तो प्रभाव था ही था, लेकिन इल्तुतमिश के समय इन 40 लोगों की श्रद्धा इल्तुतमिश के प्रति हुआ करती थी। ये उसके बहुत वफादार होते थे, बहुत विश्वस्त लोग होते थे। लेकिन जब इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई तो उसकी मृत्यु के बाद इन 40 लोगों का प्रभाव बढ़ गया और सुल्तान के पद की वास्तविक शक्तियां इनके पास में आ गई। कैसे? थोड़ा सा आपको परिस्थिति समझनी पड़ेगी, तभी आपको यह समझ में आएगा इनका प्रभाव बढ़ा कैसे और दूसरा सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा गिरी कैसे।
तो जब इल्तुतमिश की मृत्यु हुई 1236 में, अपनी मृत्यु से पहले उसने अपनी बेटी रजिया को भारत की अगली शासिका उसने घोषित कर दिया। लेकिन उसकी मृत्यु के बाद, इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद, इस चालीसा ने रजिया को सुल्तान बनाने की बजाय इल्तुतमिश के बेटे रुकनुद्दीन फिरोज को अगला शासक बनाया कि उसको हम कंट्रोल में रखेंगे। लेकिन रुकनुद्दीन फिरोज की जो माता थी एक तुर्की दासी थी जिसका नाम था शाह तुर्कान, उसने सत्ता की बागडोर अपने हाथों में ले ली। पर्दे के पीछे से वो सत्ता चलाती थी और पुरुष पितृसत्तात्मक समाज में ये लोगों को कतई बर्दाश्त नहीं था कि एक महिला शासन करे। तो इसकी वजह से रुकनुद्दीन फिरोज की माता जो एक तुर्की दासी थी, उसकी वजह से रुकनुद्दीन फिरोज को हटा दिया गया पद से। और उस समय कुछ परिस्थितियां भी ऐसी बदली जिसकी वजह से रजिया सुल्तान बन गई। अब रजिया जो है वो सन 1236 से और 1240 ईस्वी तक शासिका रही। उसमें एक योग्य शासक के सारे गुण थे, लेकिन उसकी एक ही कमजोरी थी कि वो महिला थी, और महिला होने की वजह से ही उस समय के जो कट्टर मानसिकता वाले लोग थे उनको ये पसंद नहीं आया कि एक महिला हम पर रूल कैसे करे, क्योंकि महिला रजिया खुद दरबार में आती थी पुरुषों की तरह, वो महिलाओं की तरह अपने पूरे शरीर को नहीं ढकती थी, उसका चेहरा जो है वो खुला रहता था। तो ये बात पसंद नहीं आती थी कि महिला पुरुषों की तरह व्यवहार क्यों कर रही है। तो वो योग्य शासक तो थी लेकिन वो महिला थी, इसलिए वो योग्य शासक के रूप में लंबे समय तक काम नहीं कर पाई। तो इन 40 लोगों के ग्रुप ने उस रजिया का विद्रोह करके और उसकी हत्या करवा दी। हालांकि उसकी हत्या किस प्रकार से कराई गई इसके संबंध में भी अलग अलग थ्योरी है, लेकिन हमारा वो विषय नहीं है। अब इस चालीसा के लोगों ने एक ऐसे व्यक्ति को शासक बनाया, सुल्तान बनाया जो इसके कंट्रोल में रहे। तो अब अगला सुल्तान बनाया गया बहराम शाह को, और बहराम शाह को सुल्तान बनाने के साथ साथ एक नया पद सृजित कर दिया गया, एक नई पोस्ट बनाई गई, और वो पोस्ट थी नायब ए मुमालिकत, मतलब एक प्रकार से प्रधानमंत्री आप समझ सकते हैं। इस पोस्ट का मतलब यह था कि बहराम शाह कहने को ही सुल्तान है, लेकिन सुल्तान के सारे जो डिसीजन होंगे वो पर्दे के पीछे से यही व्यक्ति लेगा, जिसकी पोस्ट का नाम था नायब ए मुमालिकत। और इस पोस्ट पर एक व्यक्ति को नियुक्त किया गया, वो व्यक्ति था इख्तियारुद्दीन एतगिन, जो चालीसा का सदस्य था। लेकिन अब बहराम शाह को यह बात अच्छी नहीं लगी कि साहब सुल्तान तो मैं हूं, जनता की नजरों में मैं सुल्तान हूं, लोग मेरे को सुल्तान समझते हैं, लेकिन यहां तो डिसीजन तो कोई और ही ले रहा है। तो बहराम शाह ने एतगीन की हत्या करवा दी। अब जब एतगीन को मराया गया तो चालीसा के लोगों को यह बात पसंद नहीं आई, बोले जब ये एतगीन को मरवा सकता है तो हमको भी मरवा सकता है। तो भैया बहराम शाह की हत्या करवा दी गई, और हत्या कराने के बाद एक दूसरे व्यक्ति को लाया गया। यह व्यक्ति था अलाउद्दीन मसूद शाह। बहराम शाह लगभग एक से डेढ़ वर्ष के लिए शासक रहा। मतलब जब रजिया सुल्तान 1240 में उसकी हत्या करवा दी गई थी तो 40 से 41 42 ईस्वी तक बहराम शाह शासक रहा। अब बहराम शाह की हत्या करा दी गई, अगला शासक बनाया गया अलाउद्दीन मसूद शाह, और ये 1241-42 ईस्वी से 1246 ईस्वी तक शासक रहा। इसको भी हटा दिया गया।
क्योंकि शासक उसी को रखा जाए जिसको चालीसा पसंद करे। चालीसा मतलब वही चालीस लोगों का ग्रुप। तो मसूद शाह को हटा दिया गया, अब एक नया शासक बनाया गया और वो था नसीरुद्दीन महमूद। हालांकि नसीरुद्दीन महमूद का शासनकाल थोड़ा लंबा रहा, 20 साल का रहा, 1246 से और 1266 ईस्वी तक का। अब कहने को नसीरुद्दीन महमूद शासक था, लेकिन वास्तव में पर्दे के पीछे से सुल्तान की शक्तियों का पूरा उपयोग बलबन के द्वारा किया जा रहा था। बलबन जो इस चालीसा का सदस्य था। तो खैर इतनी बात समझ में आई कि कैसे इस चालीसा ने जल्दी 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 सुल्तान बदले और सुल्तान के पद की जो ताकत थी उसको खुद इन्होंने उपयोग में लिया। और नसीरुद्दीन महमूद भी 20 साल तक इसलिए रहा क्योंकि वो सीधा भोला भंडारी आदमी था और वास्तव में वो वही डिसीजन लेता था जो इस चालीसा को पसंद होते थे। खैर अब आ जाते हैं हम बलबन के शासनकाल पर। तो बलबन का शासनकाल शुरू हुआ बारह सौ छियासठ ईस्वी से। शासक बनने से पहले ही अगर आप अनौपचारिक रूप से भी इस कार्यकाल को सम्मिलित करो तो नसीरुद्दीन महमूद जो 20 सालों तक शासक रहा, वास्तव में अनौपचारिक रूप से बलबन का ही शासनकाल था। और जब बलबन औपचारिक रूप से शासक बन गया तब तो उसका शासक था, शासनकाल था ही था। बलबन शासक बनने से पहले बारह सौ उनचास ईस्वी में अपनी बेटी की शादी नसीरुद्दीन महमूद से करा दी थी। और नसीरुद्दीन महमूद ने बलबन को एक तो नायबे मुमालिकत की उपाधि दी थी, मतलब प्रधानमंत्री बनाया तभी तो शक्तियों का उपयोग किया बलबन ने। इसके अतिरिक्त अलुग खां की उपाधि भी बलबन को दी गई थी। अब बलबन जब शासक बना, समझ में आ गया इस चालीसा का क्या प्रभाव था, कैसे इस चालीसा ने जल्दी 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 सुल्तान बदले थे। और यह भी समझ में आ गया कि जब ये सुल्तान थोड़े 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 समय के लिए बदल रहे थे और जनता को भी पता था कि सुल्तान का मतलब एक हास्यास्पद, एक ऐसा पद जिस पर आप हंस सको, क्योंकि सुल्तान के पास कोई ताकत ही नहीं है। तो यह बात भी आपको समझ में आ गई कि सुल्तान के पद की जो प्रतिष्ठा है वो कितनी ज्यादा गिर चुकी थी। तो अब बलबन ने इस चालीसा के प्रभाव को कैसे समाप्त किया, इसके ज्यादातर जो मेंबर थे उनको जहर देकर मरवा दिया। जैसे एक उदाहरण रखता हूं, बलबन का चाचा का लड़का था चचेरा भाई शेर खां, जो सीमांत का इक्तेदार था, इस चालीसा का सदस्य था और सीमांत प्रदेश का इक्तेदार था, उसकी जहर देकर हत्या करवा दी गई बलबन के द्वारा। इसके अतिरिक्त कुछ और इक्तेदार जो इस चालीसा के सदस्य थे, जैसे एक तो बदायूं का सूबेदार था मलिक बकबक, और इसके अतिरिक्त अवध का सूबेदार था हैबात खां। इन दोनों को सार्वजनिक रूप से जनता के सामने, सार्वजनिक का मतलब ये है ना, तो सार्वजनिक रूप से इन दोनों को अपमानित किया गया और 500 कोड़े लगवाए गए। एक दो कोड़ों में ही खाल जो होती है ना, शरीर की चमड़ी जो होती है वो बाहर निकल कर आ जाती है, तो 500 कोड़ों में क्या हालत हुई होगी और किस बहुत बुरे तरीके से अपमानित कराया गया। ऐसा बताया जाता है कि अपमान की वजह से हैबात खान ने घर से बाहर निकलना बंद कर दिया था।
तो इन सदस्यों को अपमानित कराया गया, कठोर दंड दिए गए, जहर दिया गया। अब एक सवाल और आ रहा होगा कि साहब इनके कोड़े क्यों लगवाए गए? तो कोड़े लगाने का एक कारण यह था कि ये दोनों कौन, मलिक बकबक और हैबात खान, इन्होंने अपने नौकरों की हत्या कर दी थी। शराब के नशे में थे और अपने नौकरों की हत्या कर दी। और उस समय नौकर जो है वो दास ही होता था, तो इतना बड़ा गुनाह नहीं था। लेकिन बलबन की जो न्याय व्यवस्था थी वो काफी कठोर न्याय व्यवस्था थी और इस प्रकार का वो न्याय करता था कि कई बार तो ऐसा होता था कि कई बार न्याय सही है, लेकिन कई बार छोटे छोटे अपराध के लिए इतना ज्यादा कठोर सजा दे दी जाती थी कि वास्तव में न्याय होने की बजाय वो अन्याय हो जाया करता था। तो खैर, इन दोनों ने अपने नौकरों की हत्या कर दी थी, इसीलिए बलबन ने न्याय के नाम पर इन दोनों को सार्वजनिक रूप से कोड़े लगवाए। तो ये जब चालीसा के सदस्यों के साथ इस प्रकार का व्यवहार हो रहा था तो बाकी लोग अपने आप बलबन के घुटने पर आ गए और बलबन ने इस चालीसा के प्रभाव को खत्म कर दिया, छिन्न भिन्न कर दिया। अब चुनौती ये थी कि ये जो सुल्तान का पद है इसकी प्रतिष्ठा गिरी हुई है, क्योंकि अब से पहले तक जब तक बलबन खुद इस चालीसा का सदस्य था तब तक तो मामला ठीक था, लेकिन अब वो खुद सुल्तान है तो अब उसको ये कतई बर्दाश्त नहीं था ना कि ये 40 लोगों का ग्रुप जो है मेरे डिसीजंस में इंटरफेयर करे। तो ये तो खत्म कर दिया उसने चालीसा को, लेकिन अब सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा को कैसे चरम सीमा तक पहुंचाया जाए, तो उसने क्या किया, एक तो खुद का जो दरबार था उसको ईरान के जो सुल्तान थे, ईरान के जो बादशाह थे या ईरान के जो शासक थे, उनकी तर्ज पर अपना दरबार लगाना शुरू किया। जो दरबारी थे उनके लिए ड्रेस कोड निश्चित कर दिए कि पर्टिकुलर इसी ड्रेस कोड में आप दरबार में आओगे। दरबार में हंसना तक मना था। इसके अलावा कोई शराब पीकर नहीं आ सकता था, सार्वजनिक रूप से शराब नहीं पी, सार्वजनिक स्थानों पर शराब नहीं पी जा सकती थी। हालांकि ये एक अच्छा डिसीजन आप मान सकते हो कि बलबन ने जब शराब पर प्रतिबंध लगाया, शराब पीने पर नहीं, सार्वजनिक स्थानों पर शराब पीना और दरबार में शराब पीकर आने पर जब प्रतिबंध लगाया, तो वो पहले भी शराब वो खुद भी पीता था, लेकिन प्रतिबंध लगाने से पहले उसने खुद ने शराब छोड़ी और फिर ये प्रतिबंध लगाया। इसके अलावा जब वो दरबार में आता था तो इतना दहशत का, इतना डरावना माहौल हो जाता था कि वो प्रॉपर ड्रेस में आता था, सिर पर उसके एक बड़ा सा मुकुट रखा होता था, उसके चारों तरफ बॉडीगार्ड चलते थे और ये लंबे चौड़े चौड़े बॉडीगार्ड हुआ करते थे। जैसे आप कई पिक्चरें देखते हो ना बॉलीवुड की, जिसमें कोई जल्लाद होता है फांसी पे लटकाता है, तो इस तरह के डरावने बॉडीगार्ड होते थे, हाथों में नंगी तलवारें लेकर वो चलते थे। और जब बलबन की एंट्री होती थी दरबार में तो इतना ऐसा डरावना सा माहौल होता था कि लोग दहशत में आ जाते थे, दरबारी दहशत में आ जाते थे। बलबन जब अपनी गद्दी पर जाकर बैठता था तो उसने दो और नियम, दो प्रथाएं और शुरू की थी। एक तो सजदा या जिसको सिजदा भी कहा जाता था, और इसके अतिरिक्त एक पैबोस। मतलब समझ लो इसका क्या मतलब है। सजदा या सिजदा का मतलब यह है कि आप सुल्तान के सामने जाओगे, जो भी दरबारी है वो सुल्तान के सामने जाएगा, घुटनों के बल बैठेगा और सिर झुकाएगा, घुटनों के बल बैठकर सिर झुकाएगा।
और पैबोस का मतलब यह है कि सुल्तान के पैरों को चूमेगा। तो ये दो प्रथाएं उसके द्वारा शुरू की गई थी। अब ये सारी चीजें तो उसने कर दी, लेकिन एक बात तो स्पष्ट है, बलबन भी तो गुलाम था ना, दास था ना। अब लोग भले ही उसके सामने ना बोलें, लेकिन उनके मन में तो ये था कि ये गुलाम है, दास है। तो अपने आप को चरम सीमा तक अपनी छवि बनाने के लिए और सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा को और बढ़ाने के लिए अब उसने अपना संबंध एक प्रतिष्ठित वंश से जोड़ा। उसने कहा मैं गुलाम नहीं हूं, एक अच्छे कुलीन वर्ग से संबंधित हूं, अच्छे वंश से संबंधित हूं। और उसने आफ्रस आफ्रासियाब वंश से अपना रिलेशन जोड़ दिया। तो ये गुलाम होने का दाग उसने हटवाया। इसके अलावा उसने एक सिद्धांत दिया, राजत्व का सिद्धांत, ताकि लोगों के मन में किसी भी प्रकार का ये ना हो कि साहब सुल्तान के खिलाफ बोल जाओ या सुल्तान की जरा सी भी निंदा कर दो। तो इसीलिए उसके द्वारा एक सिद्धांत दिया गया, राजत्व का सिद्धांत। यह सिद्धांत क्या था? इसके तहत उसने एक तो खुद को जिल्ली इलाह कहा। जिल्ली इलाह का मतलब कि वो स्वयं ईश्वर का या अल्लाह का प्रतिबिंब है। प्रतिबिंब मतलब इमेज। तो यहां धरती पर अल्लाह का या ईश्वर का प्रतिबिंब कौन? बलबन। जैसा उसने कहा कि मैं जिल्ली इलाह हूं। इसके अलावा उसने कहा मैं नियाबत एक खुदाई हूं, मतलब यहां इस धरती पर ईश्वर या अल्लाह का मैं प्रतिनिधि हूं। तो धरती पर उसने कहा पैगंबर के बाद सुल्तान का पद आता है और सुल्तान निरंकुश होगा, सुल्तान की जो मर्जी आए वो कर सकता है, सुल्तान जनता के प्रति जवाबदेह जवाबदेह नहीं है। तो ये सारी इस प्रकार की बातें उसने कही कि सुल्तान के डिसीजन की अवहेलना नहीं की जा सकती, सुल्तान की निंदा नहीं की जा सकती। तो ये सब करने के बाद उस समय उसने सुल्तान की प्रतिष्ठा को बहुत चरम सीमा तक पहुंचा दिया था। अब बात आती है कि जो जो लोग बलबन के विद्रोही थे तो उनको इस प्रकार की सजा देनी थी कि बाकी का कोई भी व्यक्ति हो जिसके मन में विद्रोह का विचार ही पैदा ना हो, सजा देकर इतना आतंक पैदा कर दो कि दूसरे व्यक्ति के मन में विद्रोह का विचार ही पैदा नहीं होना चाहिए। तो कुछ उदाहरण मैं आपके समक्ष रखता हूं। जैसा एक तो वही सरकारी जो किताब है राजस्थान की, जिसमें पेज नंबर 219 पर जानकारी दी गई है, वही Bharat ka itihas एवं संस्कृति की। बलबन ने कटिहार में अपने विद्रोहियों का दमन किया। कटिहार जो बिहार में आता है, और बारह सौ सड़सठ ईस्वी के समय ये अभियान चलाया था बलबन ने। क्या किया? कटिहार पर आक्रमण किया और वहां जितने विद्रोही थे उनका दमन किया। ऐसा बताया जाता है, ऐसा लिखा हुआ है जैसा सोर्सेज में, कि 9 साल से ऊपर के जितने भी पुरुष थे उन सबकी निर्मम हत्याएं बड़ी बेरहमी से हत्याएं करवा दी गई, और जो बच्चे और महिलाएं थे उनको बंदी बना लिया गया। अब दिमाग में ये आ रहा होगा कि साहब 9 साल कोई कैसे तय किया, उस समय उस टाइम तो कोई आधार कार्ड तो बने हुए नहीं होते थे कि साहब आधार कार्ड में देख लें ये डेट ऑफ बर्थ है। तो एक अनुमान के आधार पर जैसा लिखा हुआ है उसमें सोर्स में कि 9 साल से ऊपर के जितने पुरुष थे उनकी हत्याएं करवा दी गई बड़ी बेरहमी से। इसके अलावा बंगाल अभियान की भी चर्चा करनी जरूरी है ताकि आपको समझ में आए किस प्रकार की क्रूर सजाएं दी जाती थी।
तो हमको चलना पड़ेगा सन बारह सौ उनासी ईस्वी के समय। इस समय बंगाल का जो सूबेदार था वो था तुगरिल खां, और तुगरिल खां ने क्या किया, सन बारह सौ उनासी में विद्रोह कर दिया। इसी समय विद्रोह क्यों किया तो कारण आप समझ लो। दरअसल बारह सौ उनासी ईस्वी तक आते आते बलबन बूढ़ा हो चुका था और इस समय भारत की सीमा पर मंगोल भी आए हुए थे। तो बलबन एक तो स्वयं बूढ़ा हो चुका, दूसरा उसकी सेना मंगोलों से भिड़ रही है। दरअसल बलबन के समय मंगोलों ने दो बार हमला किया था, एक तो बारह सौ उनासी ईस्वी में और एक बारह सौ पिचासी ईस्वी में। हालांकि बलबन की सेनाओं ने मंगोलों के उस विद्रोह को, उस आक्रमण को निष्फल कर दिया था, फेल कर दिया था। लेकिन जब यह हमला हुआ बारह सौ उनासी के समय मंगोलों का, तो एक उचित अवसर समझकर बंगाल का जो सूबेदार था तुगरिल खां, उसने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया। तो तुगरिल खां के विद्रोह का दमन करने के लिए बलबन ने पहले भेजा अमीन खां को और फिर भेजा तिरमित खां को। हालांकि जब अमीन खां लड़ने के लिए गया और पराजित होकर वापस आया तो बड़ी क्रूरता से उसकी हत्या करा दी गई और उसके शव को टांक दिया गया दुर्ग के गेट के ऊपर। और फिर बाद में बलबन खुद दो लाख की सेना लेकर बंगाल गया और साथ में अपने बेटे को भी साथ में लेकर गया जिसका नाम था बुगरा खां। जब बलबन वहां पहुंचा तो तुगरिल खां पहले ही वहां से भाग चुका था। बलबन की सेनाओं ने उसको पकड़ लिया, उसको पकड़ा, उसके रिश्तेदारों को पकड़ा, उसके शुभचिंतकों को पकड़ा, उनके जो भी लोग थे उन सबको पकड़ा और बड़ी निर्ममता पूर्वक सार्वजनिक रूप से यानी लोगों के बीच में सबको फांसी पर लटका दिया गया। और ऐसा बताया जाता है कि तीन चार किलोमीटर लंबी लाइन थी जितने लोगों को फांसी पर लटकाया गया था और मारने से पहले उनके शरीर में कीलें ठोकी गई थी। तो बहुत क्रूरतापूर्वक बलबन ने उन सबकी हत्याएं करवा दी थी। इसी को कहा जाता था लोह एवं रक्त की नीति, जो बलबन के द्वारा अपनाई गई थी। बलबन वापस आ गया और वहां पर अपने पुत्र बुगरा खां को वहां का सूबेदार नियुक्त करके आ गया। इसके अलावा बात करते हैं बलबन के न्याय सिद्धांत की। तो देखिए बलबन का जो न्याय था वो बहुत कठोर था। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि कई बार ऐसा होता था कि छोटे छोटे अपराध के लिए भी बहुत क्रूर सजा दे दी, दे दी जाती थी। कुछ उदाहरण मैंने रखे, जैसे मलिक बकबक जो बदायूं का सूबेदार था उसको 500 कोड़े लगवाए थे। हैबात खां जो अवध का सूबेदार था उसको कोड़े लगवाए थे, सार्वजनिक रूप से अपमानित किया था, मतलब इतना बुरा अपमानित किया था कि उन्होंने घर से निकलना तक बंद कर दिया था। तो बहुत क्रूर सजाएं होती थी। बलबन का न्याय व्यवस्था, न्याय का जो मॉडल था, हालांकि वो सक्सेस रहा था। ऑब्वियसली अगर आप किसी को बहुत क्रूर सजा दोगे तो अपराध करने वाले व्यक्ति के मन में एक डर तो पैदा हो ही जाता है। अब बात कर लेते हैं कि बलबन जब बूढ़ा हुआ तो अब गुलाम वंश का पतन कैसे हुआ। दरअसल सन बारह सौ पिचासी ईस्वी में जब मंगोलों ने हमला किया था तो बलबन की सेना ने मंगोलों के उस हमले को रोक तो दिया था, लेकिन बारह में बलबन का जो बड़ा बेटा था मुहम्मद, वो मारा गया और मुहम्मद की मृत्यु के बाद बलबन बहुत ज्यादा दुखी हुआ। वो बलबन जो दरबार में बैठा करता था बड़ा सीरियस होकर और ऐसे गुस्से में कि कोई सुल्तान से अगर बात भी करे तो वो बहुत डरे, बात करने की हिम्मत ही ना हो किसी की। तो वो बलबन जो बहुत क्रूर दिखने की कोशिश करता था, जैसा एक इतिहासकार ने कहा भी है, मुझे उनका नाम ध्यान नहीं आ रहा, कि बलबन उस समय का बहुत अच्छा अभिनेता था। अभिनेता मतलब बहुत अच्छी एक्टिंग करता था सीरियस दिखने की। तो जब बेटे की मृत्यु हुई बारह सौ पिचासी में, उसके बाद बलबन टूट सा गया और उसके दो साल बाद बारह सौ सतासी में बलबन की भी लगभग अस्सी वर्ष की उम्र में मृत्यु हो गई थी। हालांकि बलबन ने अपनी मृत्यु से पहले अपने बड़े बेटे मुहम्मद के बेटे कै खुसरो को उत्तराधिकारी घोषित किया था। फिर से बोलूं अपनी बात को कि जो बेटा मर गया था मुहम्मद, उसका एक बेटा था कै खुसरो। तो बलबन ने अपने जीवित रहते कै खुसरो को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। लेकिन जब बलबन की मृत्यु हुई तो उस समय के जो सरदार थे, जो अमीर थे, उन्होंने कै खुसरो को अगला शासक नहीं बनाया। शासक किसको बनाया? कैकूबाद को। यह कैकूबाद कौन था? तो ध्यान करो, बलबन का वो बेटा बुगरा खां जो बंगाल अभियान पर उसके साथ गया था, उसी बुगरा खां का बेटा था कैकूबाद। तो कैकूबाद को अगला शासक बना दिया गया। कैकूबाद ने क्या किया, ऊंचे ऊंचे पदों पर जो गैर तुर्की थे उनकी नियुक्ति करनी शुरू कर दी। अब कैकूबाद को कुछ समय बाद लकवा मार गया, मतलब पैरालिसिस आ गया। तो कैकूबाद को गद्दी से हटाया गया और कैकूबाद का जो बेटा था क्यूमर्स, उसको अगला शासक बना दिया गया। अब हालांकि उस समय गुलाम वंश के समय जो आरिज ए मुमालिक था, आरिज ए मुमालिक का मतलब यह हो गया कि उस समय का जो सेना का अध्यक्ष था वो था जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी ने दिल्ली पर हमला कर दिया और कैकूबाद की तो हत्या कर दी। और कैकूबाद की हत्या करने के बाद खुद उस बालक क्यूमर्स, जो छोटा सा बच्चा था, खुद उसका संरक्षक बन गया कि भैया आज से मैं इसका संरक्षक हूं। और थोड़े समय बाद उसको भी मार दिया कि तू क्या करेगा जी के, मैं ही शासक बन जाता हूं। तो क्यूमर्स की हत्या कर दी बारह सौ नब्बे ईस्वी में और अगला शासक बन गया जलालुद्दीन खिलजी। तो बारह सौ नब्बे ईस्वी में गुलाम वंश का पतन हो गया और यहां से खिलजी वंश का उदय हुआ। तो कैसे बलबन की मृत्यु के तीन साल के अंदर अंदर बारह सौ सत्तासी में बलबन की मृत्यु हुई थी और तीन साल के अंदर यानी बारह सौ नब्बे में गुलाम वंश का पतन हो गया और खिलजी वंश का उदय हुआ। तो यह विषय था बलबन के शासनकाल से संबंधित। अगला कोई वीडियो देखते हैं, अगला कोई विषय देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।